नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है बिकम Farming यूट्यूब चैनल में। किसान भाइयों, आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में जानकारी लेके आए हैं, हमारी एक नई अर्ली गन्ना किस्म है, उसके बारे में बात करेंगे कि ये कौन सी किस्म है। ये है पंद्रह दो सौ एक किस्म। इस किस्म के बारे में बात करेंगे, colk 15201 किस्म जो है, इस किस्म की जो चर्चा काफ़ी हो रही है, इसके बारे में आपको जानकारी देंगे कि इसकी जो असली पहचान क्या है और इस किस्म का बीज आपको कहाँ से और कब प्राप्त होगा, आपको इस किस्म का बीज कहाँ से लेना है और कब ये रिलीज हुई, कब रिलीज होगी, पूरी जानकारी इस वीडियो में देंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी दबा लीजिए। तो किसान भाइयों, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो बात करते हैं पंद्रह दो सौ एक किस्म के बारे में। आखिर ये किस्म कौन सी किस्म है और किसके द्वारा इसको रिलीज किया गया, किया जाएगा। तो किसान भाइयों, जैसे बात करेंगे कि पंद्रह दो सौ एक किस्म है, ये नई किस्म है और ये अर्ली किस्म है। आपको बता देना चाह बता देना चाहेंगे अर्ली किस्म है colk 15201, और इस किस्म को लखनऊ द्वारा हाल ही में विकसित किया गया है इस किस्म को। और इसकी सबसे पहले बात करेंगे कि पहचान की। पहचान की बात करना इसलिए ज़रूरी है कि किसान भाइयों, बहुत सारे नए नए बीज जो हैं किसान खरीदने के चक्कर में पड़े हुए हैं बीज तैयार करने के लिए। तो जहां पर आपको नए बीज बहुत सारे अच्छे किसानों से प्राप्त हो रहे हैं, तो वहीं पर इन चीज़ों को लेकर धांधली भी चल रही, क्योंकि हमारे जो किसान हैं नए बीज ले रहे हैं उनको असल से सही तरह से बीज की पहचान नहीं है, तो वो धोखाधड़ी का शिकार हो रहे हैं। और बहुत सारे लोगों द्वारा धोखाधड़ी करके बीज का नाम कुछ भी रख के कोई भी डुप्लीकेट बीज दिया जा रहा है, क्योंकि जो किसान खरीद रहे हैं उनको बेचारों को अच्छी तरह से पहचान नहीं है, वो इस धोखाधड़ी का शिकार हो रहे हैं। तो सबसे पहले कोई भी बीज लें उसकी पहचान जानना और पहचान करना बहुत जरूरी है। तो वहीं पंद्रह दो सौ एक जो colk 15201 है, जिसको लखनऊ द्वारा हाल में विकसित किया गया है, ये अर्ली किस्म आती है। तो इसकी नंबर एक पहचान की बात करते हैं, तो इस किस्म की अगर पहचान की बात करें तो इसका जो सबसे पहले रंग पे आपको जाना, तो इसका जो रंग है आपको हल्का पीला और हल्का हरा आपको देखने को मिलेगा। और जहां जहां पे इसकी पत्ती नहीं छूट जाती है वहां पे इसको आपका हल्का काला और गुलाबी रंग देखने को मिलता है। वहीं अगर इसके इंटरनोड पोरियों की बात की जाए तो इसकी पोरियां जो हैं आपको लंबी देखने को मिलेंगी, ये भी पहचान आपको रखनी है। नंबर तीन इसकी पहचान है गन्ने के जो सबसे निचला हिस्सा होता है जड़ों का, वहां पे पुखराव काफी देखने को मिलता है। निचले हिस्से में जो जड़ें होती हैं उसकी वो काफी आपको नीचे देखने को मिलेंगी। निचले हिस्से में जड़ें जो हैं, जड़ें नुमा आपको काफी देखने को मिलेगा। उसके बाद जो चौथी इसकी पहचान है, जो इसकी आंख होती है, मेन जो गन्ने की आंख होती है वो आपको मूछ नुमा देखने को मिलेगी, यानी जो आंख है मेन वो एक मूछ की तरह उस पर मतलब बना होता है उसकी आकृति। इन चीजों को आपको ध्यान में रखना है। अब इसकी पहचान तो होगी, अब ये बीज आपको कहाँ से कब मिलेगा? तो किसान भाई इसके बीज की अगर बात की जाए रिलीज की, तो सेंट्रल लेवल पे बीज रिलीज किया गया है और यूपी में और इसको पूरे भारत में जल्द ही इस बीज को रिलीज किया जाएगा। और अक्टूबर माह में लखनऊ शोध परिषद जो है गन्ना, इसके द्वारा अक्टूबर माह में कुछ किसानों को इसका बीज वितरित किया गया है, बीज दिया गया है। तो आपको कांटेक्ट में बने रहना है और जब भी इस बीज की जानकारी आएगी कि बीज कहाँ से मिलेगा, क्या मिलेगा, तो हमारे संपर्क में कुछ लोग हैं जिनके जिनके संपर्क में हैं, तो जैसे ही इसका बीज की जानकारी मिलेगी तो आपको इस चैनल के वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी दे दी जाएगी, आप वहां से जाकर बीज प्राप्त कर सकते हैं। तो आपसे अनुरोध है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी कोई जानकारी मिले इस वीडियो पे, चैनल पे वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा और आप बीज वहां से जाके प्राप्त कर सकते हैं। कई बार होता है क्या है कि बीज बहुत कम शोध परिषद द्वारा वितरित किया जाता है, बहुत से किसानों को मिलता है, बहुत से किसान रह जाते हैं। तो आप एक यही तरीका है कि चैनल से जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जब भी कोई जानकारी आएगी सबसे पहले आपको इस चैनल पे वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। तो ये तो हमने इसकी पहचान और इसको बताया कौन सी किस्म है और ये अर्ली में आती कि नहीं, पूरी जानकारी दी है। बीज के बारे में भी इसमें जल्द ही जानकारी दी जाएगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले घंटी दबा लीजिए। धन्यवाद।